एक समय की बात है भगवान विश्णु और मालक्ष्मी पृत्वी लोग पर भ्रमन करने आये एक काउ में पहुँचकर उन्होंने अपना भेश बदल कर साधू और साध्वी का भेश थारण किया तब मालक्ष्मी ने पूछा स्वामी आप आज पृत्वी लोग पर किस उद्देश्य से आये हैं क्या किसी भगत पर कोई संकट है जिसके कारण आप मुझे भी साथ ले आए तब श्री हरी विश्णू ने मुस्कुरा कर कहा देवी इस मृत्यू लोग में तो सब अपने कर्मों के अनुसार कष्ट भोगते हैं मैं ये देखना चाहता हूँ कि इतने कष्ट सहने के बाद भी क्या ये पुर्णे कमाते हैं साथी भक्ती करते हैं या नहीं सबसे पहले श्री हरी और मा लक्ष्मी एक धनी सेट के खर पहुँचे वहाँ पहुचकर उन्होंने सेट जी को आवाज दी उनकी आवाज सुनकर सेट जी बाहर आये उनसे भगवान विश्णू ने कहा सेट जी आप पर तो मा लक्ष्मी की बहुत क्रिपा है फिर भी आप कह रहे हैं मेरा सारा धन मेरे बेटों ने समेट लिया और वै घर छोड़ कर चले गए अब इस घर में मैं और मेरी पतनी रहते हैं वै बहुत बीमार है बेटों को याद करती रहती है यदि ये धन ना होता तो लालश ना होता और हमारे बेटे हमारे पास होते ये सुनकर पर अत्याचार करके कमाया और उससे अपने बच्चों का पालन पोशन किया इसी कारण वे धन को अपना पिता मान बैठे ये कहकर दोनों आगे चल देते हैं आगे जाने पर उन्हें एक किसान मिलता है जो अपने मरे हुए बैल के पास बैट कर रो रहा था मा लक्षमी ने उस से पूछा भाई तुम रो क्यों रहे हो ये बैल कैसे मर गया किसान ने कहा धन के लालच के कारण मेरा बैल मर गया जादा धन कमाने की इच्छा के कारण मैं इससे दिन में खेतों में काम करवाता था और रात में कोलू में लगा देता इससे मैं बहुत धन कमाता था लेकिन क अगर संसार में धन ना होता ना मुझे लालच आता और ना मेरा बैल मरता तब लक्ष्मी जी ने कहा स्वामी ये क्या माया है मैं तो सोच रही थी इस संसार में धन और वैभव के कारण सब मेरी पूजा करेंगे लेकिन ये तो धन से ही परिशान है तब श्री हरी ने कहा ऐसा नहीं है देवी ये सब कर्मों का फल है ये बैल एक साहुकार था जो लोगों को पैसा उधार देकर अपना गुलाम बना लेता था और उनसे दिन रात काम करवाता था उसी को चुकाने के लिए इस जनम में ये बैल बना और आज इसका कर्ज उतर गया तब लक्ष्मी जी ने पर उन्हें एक छोपड़ी दिखाई दी जिसके बाहर एक दीपक जल रहा था भगवान विश्नु और लक्ष्मी जी वहाँ पहुँचे और विश्नु जी ने पुकारा कोई है जो हमें भोजन करा सके ये सुनकर एक ओरत खर से बाहर आई और बोली हे साधु जनम पधारिय मेरे छोटे से घर में आपका स्वागत है वे दोनों अंदर चले गए तब लक्ष्मी जी ने पूछा आपने घर के बाहर दीपक क्यों जला रखा है तब उस औरत ने कहा मेरा नाम सुझाता है ये दीपक मैंने आने जाने वालों के लिए जला कर रखा जिससे वे अंधेरे म रास्ता ना भटक जाए और यदि उन्हें कोई कष्ट हो तो हम उनकी मदद कर सकें ये सुनकर विश्णु जी ने कहा हम तुम्हारे घर भोजन करना चाहते हैं ये सुनकर सुझाता बोली महराज आपको कुछ समय इंतजार करना होगा मेरे पती अभी सेट जी के घर काम कर र नहीं है यदि तुम्हारे पती ना ला पाए तो क्या होगा तब सुझाता ने कहा श्री हरी और मा लक्ष्मी की कृपा से हमें एक वक्त का खाना अवश्य मिल जाता है वही हमारे लिए काफी है भगवान की कृपा से हम आज तक भूखे नहीं सोए तो आज भी नहीं इस से जादा का लालच हमें नहीं है कुछ समय बाद उसका पती सामान लाया और दोनों ने खाना पका कर साधू और साध्वी के सामने रखा खाना रखकर सुझाता ने कहा ये रूखा सूखा हम भगवान का प्रसाद समझ कर ग्रहन करते हैं आप भी प्रसाद समझ कर भोग लगाईए इससे आपको संतुष्टी मिलेगी भगवान विश्णू और मा लक्ष्मी ने भोजन किया इसके बाद लक्ष्मी जी ने कहा हमने तो भोजन कर लिया लेकिन तुम्हारे लिए कुछ नहीं बचा सुजादा ने कहा नहीं अभी एक चावल का दाना बचा है वही हमार लिए काफी है भगवान का प्रसाद चकने को भी मिल जाए तो ये परमसो भाग्य की बात है उनका समर्पन देख कर भगवान विश्णू और लक्ष्मी जी अपने असली भेश में आ गए श्री हरी विश्णू ने कहा सबसे बड़ा फल संतोश का है धन सबी के लिए आवश के भंडार भरे रहेंगे दोनों पती पतनी उनके चर्णों में गिर गए और बोले भगवान यदि कुछ देना है तो अपनी भक्ती दे दो भगवान विश्णू और मालक्ष्मी ने उन्हें आशिरवाद दिया और वे अंतरध्यान हो गए उस दिन से वे दोनों भजन और स जहानियों के लिए हमारे चैनल कथा अमरित को सब्सक्राइब करें